तो हेलो फ्रेंड्स मैं हो आरेन और स्वागा थे आपका क्रिजी इंवेंट्शन उन्टीब चनल में तो आज मैं इस वीडियो में अन्बॉक्सिंग करने वाला हूँ 6 इंच सब वूफर की तो यह सब वूफर में ने अफ्लाइन मर्केट से पर्चेस किया है जो मुझे तो आज इस वीडियो में इसके फूल अन्बॉक्सिंग रिविव एन हम इसकी बास्ट पर अच्छा बचता है कौन से अम्प्लिफार पर अच्छा नहीं बचता सब आम टेस्ट करने वाले है तो आपको भी पर्चेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक देंगा आप वहा आप तो गाइज यह रहा हमारा सब्वूफर तो देखा था हूं यहां पर लिखा हुआ आल्पाइन क्वालिटी इसक्स इट्सेल्फ यहां पर लिखा है आपको पहले बता है कि मैंने इसको अप्लेन मार्केट से परसेश किया तो गाइज यह देखिए सब बूफर है गाइस इसे तो देखिए इसकी इंपिरेंस यह फोर ओम यह चार ओम का है वोट तो उसने मुझे बता है कि मैक्स 240 वोट करीबने से जाता है अभी हम इसको उपन करें देखिए कि हमको बता सल जाएगा चलो गाइस दूसरा तो कुछ इसा बॉक्स म गाइस यह वैसे तो ब्रांड अच्छी है इतनी बुरी भी नहीं है लेकिन हम अभी टेस्ट करें कि आपके सामने है यह मुझे साड़ेत तीन्चों का पड़ा है इस सिक्स इंच का सब बूफर है तो ले गाइस आपके सामने इसके अंवर्टिंग करते है तो गाइस यह हमा सब बूफर काफी है गाइस पर लो इसको ओपन करते है तो इसकी बीड को ले तो बहुत अच्छी लग रही है बड़ा है वी का यूज्ट अच्छा मटी ले ले गाइस यह पुरा लोगा है देखिए गाइस यहां पर लिखा हुआ है अलपाइन फिकर्ण सेंड वॉफर चारों पीएटएंस और और मैक्स दूसो सौनी सोट जाती है लिखकरति है चैनली नेम इस इनफ है कि अपर हमारा माइनस और यहां पर हमारा प्लस बार जूट जाएगा अभी इसको आपके सामने में टेस्ट करूंगा कि इसमें कौन सा एंप्लिफार अच्छा है कौन सा नहीं लगाना चाहिए सब कुछ आपके समने टेस्ट करूंगा तो सबसे पहले इसकी टेस्टिंग करते हैं तो इसको चलाने के लिए मैं यूज़ करने वाला हूँ अभी तो टी पी ए थ्री वन वन जेरो एंप्लिफार मॉडियल को गैस उसकी मीडियो मैंने चनल पर पहले ही डाल दी अंबॉक्सिंग की आप आप से जाकर देख सकते हैं मैं आपको दिखाता हूँ वाँ लॉडियू तो दखे गाइस यह रहा हमारा टी पी ए थ्री वन वन जेरो मॉड तो इसकी वाइरिंग बहुत इसी है मैं मोटी मोटी आपको फिल से समझा देता हूँ देखे गाइस यह रेड वायर है यह हमारा एफम का है नेंटीना का और यह तीन वायर है हमारा ओडियो इन्पूट है जो ब्लूथूथ में तो सिधे इसमें आ रहा है और गाइस यह जो पाँ देगी इसको बारा ओड़ देगी गैस यह आट से लेके 26 वाइराम से चल जाएगा डेर देटा हूँ लेकिन उससे पहले हमारा सब बूफर कनेक कर देता हूँ तो गैस में पहले है सोल्ट वाइर को शोल्डरिंग कर लेता हूँ तो गाइस मेने यहाँ पर वाइर सुल्टिंग कर देगी है तो जाएज अभी इसको इसा उड़्टा रख देता हूँ और गैस यह वाइर इसकी यहाँ पर यहां पर आ रही है और दूसरे वाइर को अभी कनेक्टने आ किया अकिन की किया फिला मैं स्पचिके पाइब अब इस्वान को सब्सक्राइब इस्ते हीरा कि निए रखता हूँ रखता हूँ चले पाईब इस्वार्श भीटोस नहां तो इस अब ए पटैस्ट करने करता हूँ तो गाइज ये कनेक्ट हो चुका है अभी मैं इसको आप साफ साउंड सुना कर दिखाता हूं तो आप साउंड विले कर देता हूं ये सब वूफर इसे इसमें दबी दबी साउंड आरी है वाओ झाल को ये से क्क आल के दिष्वेसं की दोफर अगान को ये मैं वूफर आरी है अभी आरी है सीर्ट छिर अऌंग हुई कि आपको पहले बता देता हूँ इस एंप्लिफायर मॉडल को हाई एंपियर चाहिए और मेरे पास तो अभी एक एंपियर के भी पावर सप्लाय नहीं है इसलिए यह बीच में साउंड कट हो रही है लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि इसकी पॉफ़वेंस लो है इसकी सप्लाय दे सकते हैं डेड़ दो एंपियर की मेरे पास तो एक एंपियर भी पुरे पूरी नहीं है और मैंने इसको बारा वोट दिया है अगर आपके पास चौबीस वोल्ट हो अगर दो एंपियर हो तो गई यह बहुत ही जखास सलेगा और भी कुल साउंड करने होगा क्यो आपने देखा कि पूरा हिला डालता है गाइस बहुत टगड़ी साउंड को बेस कॉलर्टी इसकी साउंड तो इसमें दपकर आदे क्योंकि इस दब वूफर है लेकिन इसकी गाइस बूफर की कॉलर्टी बहुत बढ़े है मैं आपको फेर से सुनाता हूँ हूँ जाए अब भी मेरे दिमाइग में का एडिया है क्योंकि गई जमार एक पेनल बंदे तो हमें इसको कनेक्ट कर देदे फिर देखते क्या होता है गाइस एक एक्सपेनेट हो जाएगा गाइस दोनों पेनल को एक में कनेक कर देते हैं जाएज हो जाएज हो जाएज हो जाएज हो जाएज हो तो जाएज मेंने कनेकर दी आपको सांट दूली सुनना थाओ जाएज हो जाएज हो गाइस जेटो साउंड बट कर डटो रही है है यह है मैंने इसको सिरीज में किया अब जेक्यार्च अभी प्यैरल में कनेक्शन कर देते तैं यह नुँट तो नहीं होगा मैंने सोल्डर मार दिया है कोई बात नी चलो एक नीकाल के आपको दिखाई लेता हूँ तो गाइज यह बूफर तो बहुत अच्छा बढ़िया बढ़ रहा है अगर आपको हॉम डेटर बना आना है और यह वाली एंपले कार्ड चाहिए और यह वाला ही आपको यूज करना है तो आपको 24 वोल्ड और दो एंपियर की सब्लाइच होगी जो इसको और बड़े तरीके से बज़ा सके लेकिन आपको उसमें जब स्पीकर्स लगाए तो हाई वोल्ड के यानि 10-15 वोल्ड के मत लगाना ज्यादा 20-25 वोल्ड के स्पीकर्स लगाना वह इसमें बड़े अगर अगर आप इसमें 27 वोल्ड और दो एंपियर दोगी तो इसका गाइस परफोमेंस बहुत हाई हो जाएगा वगर आप इसमें 10 वोल्ड या 5 वोल्ड के स्पीकर्स लगाओगे तो उठ जाएंगी हाई कोड़े के इससाब से लेकिन यह गाइस कभी भी निए उड़े इसकी मै आपके लाइब हैट होई और यह आपको इससे छोटा भी लेसकते हैं लेकिन इससे बड़ा मतले ना इससे वड़ा इसमें सपोर्ड ही नहीं करेंगा इसे चोटा आप चार इंसे आपको मिले तो घंची लगी हो तो वीड़ेओ और चैनल को सब्सक्राब जबूद से कर देन इस चैनल पर मैंसे लाता रहता हूँ चले गाइस मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में और हाग अगर आप इसको पर्चेस करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जिलिक मेनद देदें तो आप वहाँ से जागा पर्चेस कर सकते हैं चले गाइस मिलते हैं किसी ने करेंग कर दो को कर दो कर दो कर दो कर दो है आया है अप별 मय LAUGHTER ज्ट्स हुआब आग सबस्टा हुआब कि je आप कि मुआब कि एग वह ुटे छुब